नमस्कार मेहुर इंपॉर्ट के साथ और आप देख रहे हिंदे स्पेस्नूस तो चलिए डाल लेते हैं नजर आज दी मर्की तमाब खबरों पर राष्ट्र सेवा मिसंद पूरे देश व्यापी राष्ट्र हित के लिए काम कर रहा है लगाता जिस प्रकार से मिशन ने काम शुडू किया है इसे देखकर लोगों में उस्साह की भावनाएं बढ़ती जा रही है आज कुलकाता के राष्ट्री उपाध्यक्ष लाल बावु सिंग ने कहा है कि पश्चिम बंगाल में मिशन को बड़े तौर पर तयार किया जाएगा इसको लेकर अगले माह एक बैठक होने जा रही है जिसमें एक नई कमीटी की घोशना की जाएगी कोई भी काम जनता के या राष्ट के हितों को देखते हुए राष्ट सेवा की भावना से किया जा रहा है इसमें किसी जातिपात उची नीच का कोई स्थान नहीं दिया जाएगा सभी को एक दुरिष्टी से इस सेवा के काम में करने और काम को देने में आवान किया गया है आए दिखाता हूँ एक खास रिपोर्ट ब्यूरो रिपोर्ट हिंद एक्सप्रेस अधास्टिय सेवा मिशन के तरफ से एक बड़ी मुहिम चलाई जा रही है जो पूरे देश भर में विभिन राज्यों में या जो यहां के कार करता है वो इसमें लगे हुए है अब हारी संख्या में जो लोग है वो इससे जुड़ रहे हैं लाकि जो राष्ट मिशन का काम हो पूरा हो सके जो बच्चों को पढ़ाई में सुझगा हो रही है जिनको किसी पर कार की सहता की हो सकता है उसको लेकर राष्ट मिशन काम में जुड़ गया है और आप पर हरिश जी को इसका ढौइत दिया गया है और आप देख सकते हैं कि आज इसको लेकर के एक बैठक हुई है और इस बैठक के बाद में इस मिशन को सफल बनाने के लिए आगे की जो भी रणनी थुगी वो तैयार की जा रही है पुलकता से नरिंदु में की रिपोर्ट है मिश्टन का राष्ट के परती समर्पीत राष्ट के परती सेवा के भावना राष्ट के परती राष्ट में जो बढ़ रहे कूरितियां जैसे आपके साधी विवाह में दहेज परता को समाप्त करना यह मेरा मिशन है इस देश का सेवा जैशे सेना कर रहा है अपने सरहत पर खड़ा होकर उसका मीशन है देश में अलगाव बादी नहीं आवे देश को तोड़ने बाला कोई ऐसा सक्सियत नहीं आवे कि देश में आतंक पहलावे यह राज सेवा मीशन उसके तरब ही ध्यान रखता है राज सेवा मीशन का मतलब है कि गाईया संगठन आपके देश के हर प्रांत में है हर कोने कोने में है राज सेवा मीशन के राष्टिय अध्यक्ष जितेंदर नीरजी हैं जिनके नितुत में देश में सब जगा इस संगठन काफी मजबूत हुआ है सब जगा हम लोग जाते हैं और राष्ट के परती समर्पित लोगों का एक टूली और एक संगठन बनाने का काम हम लोग करते हैं जो राष्ट के परती वह वह बराबर सदेह उसके लिए कार्ज करें जिसमें महिलाओं की संख्या हो रही है औरतों की संख्या, नौजवानों की संख्या, जैसे कि अपने देश में बेरोजगारी है, उसका समाधान कैसे होगा, यह राष्ट, राष्ट सिवा मीशन का, यह भी मीशन है कि उबेकारी की समस्चा से जूज रहे लोगों का, जो समस्चा हो, उससे अब नुम लोग लड़े और उसका समाधान निकलवा में, एक महिनी के अंदर में, नई कमिटी का गठन होगा, और सभी नए नए लड़कों को जूड़ा जाएगा, जो यह राष्ट जितने भी है, जो कुछ भी अपने महले में हैं, और जो कुछ करना चाहते हैं, आगल बगल देखके, आपने सारा कुछ की उन्हों को जुड़ा जागा, सब नहीं नहीं के, रास्तो जी, इस मिसन को कैसे आगे बढ़ाने के लिए क्या क्या आप प्रग्राम करना हैं, रास्तो सिवा मिसन से मैं पिछले आठ बरसों से जुड़ा हूं, हमारे बरियो उपाध्यक्ष लाल बापु सिंग जी क्या हैं, उन्होंने एक दाइत्व हमें दिया, उन्होंने हमें कहा कि आप कारेकारी अध्यक्ष के रूप में पछी मंगाल में इस संगठन को बहुत ज्यादा बढ़ाईए, हरीश जी जो यहां के अध्यक्ष है, उनके सवयोग से हम यहां हर जिले में, हर ब्लॉक में, हर वाड में हम अपना संगठन बढ़ाएंगे और राष्ट सेवा का जो में उद्दे से है, वो है जुरुत मन लोगों का सहयोग करना, राष्ट के प्रति उनको समर्पन की भावना जो है, उसको उजगार करना और उसे बताना कि आपका राष्ट के प्रति क्या दाइत्व बन अज हमारे बंगाल में एक राष्ट सेवा मिशन संस्था जो उनके उपाध्यक्ष लाल बाबु सिंग जी जो कलकत्ते के दौर पर आये हैं और हमारे बंगाल में हावडा बंगाल के हर जिले में वो राष्ट के प्रति सेवा अपना समर्पन करना चाहते हैं, बहुत सी समश हैं, मैं उनसे ही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जो है ऐसे ही लगे रहे और हम लोग को आप से आगर बढ़ना है, आप हमारे आशिरबात दे ताकि हम लोग आपके साथ चले अज़िए कर अज़िए कर दो कर दो